गुड मॉर्निंग क्लास, जय श्री श्याम। आज हम शुरू कर रहे हैं चैप्टर फाइव। इससे पहले जो हमारी पिछली क्लास हुई थी उसमें हमने पढ़ा था कोशिका के बारे में। तो जो कोशिका होती है ये किसी भी सजीव की मूल संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है। कोशिका की खोज की थी रॉबर्ट हुक ने सोलह में, लेकिन उन्होंने जो कोशिका देखी वो मृत कोशिका थी। सबसे पहले जीवित कोशिका को देखा ल्यूवेन हॉक ने। और जो कोशिका होती है इसके बीच में जो गहरे रंग की संरचना होती है, जैसा कि आपको यहाँ पे इन सब में दिखाई दे रहा है, ठीक है, इसे हम कहते हैं केंद्रक। और केंद्रक की खोज की थी रॉबर्ट ब्राउन ने। अब देखिए यहाँ पे कुछ अलग-अलग तरह की कोशिकाएं दी गई हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे ये चिकनी पेशी दे रखी है जो कि छड़ाकार है। ये रुधिर कोशिकाएं हैं, हमारे ब्लड की सेल्स जो हैं ब्लड सेल्स कहते हैं। ये तंत्रिका कोशिका है। तंत्रिका कोशिका जो है इसका डायग्राम यहाँ पे पूरा प्रिंट नहीं हुआ, ये आधा डायग्राम है, तो इसका डायग्राम बना के मैं आपको सेंड कर दूँगी। इसके बाद देखिए जो अब यहाँ आपको दिखाई दे रहा है ये अंडाणु है, यानी अंडा है। अंडा भी क्या है, एक कोशिका ही है। इसके बाद देखिए ये अस्थि मज्जा है, शुक्राणु, और यह है फैट सेल जिसे वसा कोशिका कहते हैं। तो जो सजीव होते हैं इनके अंदर जो कोशिकाओं की आकृति और आकार होता है वो इनके कार्य के हिसाब से अलग-अलग होता है। कुछ कुछ जीवों के अंदर जो होती है वो कोशिकाएं आकार बदलती रहती हैं, कुछ जीवों में कोशिकाएं जो होती हैं वो स्थिर होती हैं, इनका आकार जो होता है वो स्थिर होता है। अगर हम एमीबा की बात करें तो एमीबा अपने आप में ही एक कोशिका ही है, यानी एमीबा क्या है, एक कोशिक जीव है। तो इसकी आकृति जो है वो बदलती रहती है। और अगर हम बात करें हमारी तंत्रिका कोशिका की तो इसका आकार स्थिर होता है, इसका आकार नहीं बदलता। प्रत्येक जीवित कोशिका में कुछ मूलभूत कार्य करने की क्षमता होती है। जिस तरह से अगर हम एक घर की कल्पना करते हैं, एक घर में जितने भी सदस्य होते हैं सबका अपना अपना काम होता है अलग-अलग। ठीक उसी तरह से जो कोशिका होती है, कोशिका में अलग-अलग कार्य करने के लिए कुछ मूल अलग-अलग संरचनाएं होती हैं जो कि अलग-अलग कार्य करती हैं। यानी बहुकोशिक जीवों की तरह कोशिका के अंदर भी श्रम विभाजन होता है। ठीक है, तो जो कोशिका होती है कोशिका के अंदर, अब तक आपने कोशिका के बारे में पढ़ा कि जंतु कोशिका, पादप कोशिका होती है, इनमें अंतर हो, आप लोगों ने पढ़ा है। अब पढ़ेंगे हम कोशिका जो होती है उसके कोशिकांगों के बारे में पढ़ेंगे, उसके अंदर क्या होता है, कौन-कौन से भाग होते हैं और वह कैसे काम करते हैं। श्रम विभाजन का अर्थ हम बात करें श्रम विभाजन की, तो जिस तरह से मनुष्य में श्रम विभाजन होता है बिल्कुल इसी तरह से जो कोशिका होती है उसमें भी कई भाग होते हैं जो अलग-अलग कार्य करते हैं। बहुकोशिक जीवों में श्रम विभाजन होता है जैसा कि मनुष्य में। इसका अर्थ यह है कि शरीर के विभिन्न अंग विभिन्न कार्य करते हैं। अगर हम अब हमारे शरीर की बात करें तो हमारे शरीर में श्रम विभाजन होता है। हम सांस लेने का काम नाक से करते हैं, नाक से सांस लेते हैं और इसमें फेफड़े जो होते हैं सहायता करते हैं। जो पाचन तंत्र पचाने, खाना पचाने का तंत्र अलग होता है, श्वसन संबंधी तंत्र अलग होता है, जो परिसंचरण तंत्र है वो अलग होता है, उत्सर्जन तंत्र अलग होता है, जितने भी हमारे शरीर में तंत्र हैं या अंग हैं, उनका खुद का स्पेसिफिक अपना काम होता है, यानी विशिष्ट काम है। ये काम केवल वही अंग करते हैं, कोई दूसरा जो ऑर्गन है वो इस काम को नहीं करता। यानी सारे जितने भी अंग हैं सबका काम बटा हुआ होता है। इसी प्रकार एक कोशिक जीवों में भी श्रम विभाजन होता है। एक कोशिक जीव यानी एक ही कोशिका। तो जो हम श्रम विभाजन की बात कर रहे हैं तो उस कोशिका के अंदर जो घटक होते हैं वो अलग अलग काम करते हैं। वास्तव में ऐसे प्रत्येक कोशिका में कुछ विशिष्ट घटक होते हैं जिन्हें कोशिकांग कहते हैं। प्रत्येक कोशिकांग एक विशिष्ट कार्य करता है, जैसे कि कोशिका में नए पदार्थ बनाने की प्रकृति अगर हम बात करें, प्रक्रिया जो है। और इसके अलावा विशिष्ट प्रकार के जैसे जो अपशिष्ट बनते हैं उनका निष्कासन है। तो इस तरह से कोशिका के अंदर विभिन्न भाग होते हैं जो कि अलग अलग काम करते हैं। कोशिकांगों के कारण ही एक कोशिका जीवित रहती है और अपने सभी कार्य करती है। जिस तरह से हमें श्वसन की क्रिया होती है, परिसंचरण, जितनी भी क्रियाएँ हैं, उत्सर्जन है, बिल्कुल इसी तरह से जो एक कोशिका होती है उस कोशिका में श्वसन, परि श्वसन की बात करें, उत्सर्जन की बात करें, हम पोषण की बात करें, ये सभी क्रियाएँ होती हैं। और ये सभी क्रियाएँ होती हैं कोशिकांगों के कारण। तो कोशिकांग क्या है? कोशिका के अंदर जो विशिष्ट भाग होते हैं जो कि भिन्न भिन्न कार्य करते हैं, उन्हें हम कहते हैं कोशिकांग। ये कोशिकांग मिलकर एक मूलभूत इकाई बनाते हैं जिन्हें हम कोशिका कहते हैं। यानी सारे कोशिकांग मिलाकर एक जो इकाई बनती है उसे हम कहते हैं कोशिका। यह बड़ा रुचिकर है कि सभी कोशिकाओं में एक ही प्रकार के कोशिकांग होते हैं। जितनी भी कोशिकाएँ हैं उन सब में एक ही प्रकार के कोशिकांग पाए जाते हैं, भिन्न भिन्न नहीं होते। और इन कोशिकांगों के कार्य सभी कोशिकाओं में एक समान होते हैं। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि इसका कार्य क्या है अथवा कि वे किस जीव में पाई जाती हैं। अब देखिए यहाँ पे दो क्वेश्चन दे रखे हैं। कोशिका की खोज किसने और कैसे की? तो मैं आपको बता दूँ कि कोशिका, जीवित कोशिका को तो सबसे पहले देखा ल्यूवेनहॉक ने, मृत कोशिका को सबसे पहले देखा रॉबर्ट हुक ने। तो यहाँ पे सबसे पहले कोशिका को किसने देखा? रॉबर्ट हुक ने। कब? सोलह सौ पैंसठ में। तो कोशिका की खोज किसने की? रॉबर्ट हुक ने। कैसे की? उन्होंने क्या किया, कॉर्क की जो छाल होती है, पेड़ की जो छाल होती है, उसे स्वनिर्मित सूक्ष्मदर्शी में देखा तो उन्हें कई तरह की खांचे दिखाई दी, ठीक है, और उन्होंने उसको नाम दिया कोशिका। इस तरह से उन्होंने कोशिका की खोज की। सेकंड क्वेश्चन आपका आता है, कोशिका को जी, जीवन की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्यों कहते हैं? जितने भी सजीव हैं, चाहे वो पेड़ पौधे हो चाहे वो जीव जंतु हो, उन सबका शरीर जो होता है वो कोशिकाओं का बना होता है। और एक कोशिका जो होती है उसमें कई अंगक होते हैं जो अपना अलग अलग काम करते हैं। यानी किसी भी शरीर की सजीव जो है उसकी संरचनात्मक और क्रियात्मक जो इकाई होती है वो कोशिका ही होती है।
अब हम बात करते हैं कोशिका किससे बनी होती है, कोशिका का संरचनात्मक संगठन क्या है, कोशिका किसकी बनी होती है। तो मूल रूप से मैं आपको सबसे पहले बताऊँ कि कोशिका जो होती है उसके बाहर एक आवरण होता है, एक झिल्ली होती है, जिसे हम कहते हैं कोशिका झिल्ली। इसी का एक और नाम है प्लाज्मा झिल्ली, ठीक है। तो कोशिका के सबसे बाहर जो झिल्ली होती है उसको प्लाज्मा झिल्ली कहते हैं। पेड़ पौधे जो होते हैं, यानी पादप की जो कोशिकाएँ होती हैं, उनके अंदर इस कोशिका झिल्ली के बाहर एक और झिल्ली पाई जाती है जिसे कोशिका भित्ति कहा जाता है। और ये आपने पीछे की क्लासों में पढ़ा ही है कि कोशिका भित्ति पादप कोशिकाओं में पाई जाती है और जंतु कोशिकाओं में नहीं होती है। तो हम कोशिका की बात कर रहे हैं, सबसे बाहर कोशिका झिल्ली होती है, बीचों बीच केंद्रक पाया जाता है और केंद्रक के बाहर की तरफ पाया जाता है कोशिका द्रव। और ये जो कोशिका द्रव होता है इसी में ही कोशिका अंगक पाए जाते हैं। तो इस तरह से मेन अगर हम संरचना की बात करें तो तीन भागों में हम इसको बांट सकते हैं कोशिका को। सबसे बाहर की तरफ कोशिका झिल्ली, बीच में केंद्रक और केंद्रक के बाहर पाया जाता है कोशिका द्रव। और जो कोशिका द्रव होता है इसी के अंदर होते हैं कोशिका अंगक, जो कि विभिन्न क्रियाओं को करते हैं। अब हम प्लाज्मा झिल्ली के बारे में बात करते हैं कि प्लाज्मा झिल्ली का क्या काम होता है, कैसे ये काम करती है। प्लाज्मा झिल्ली जो होती है, जिसे हम कोशिका झिल्ली भी कहते हैं, ये क्या काम करती है कि कोशिका के अंदर उन्हीं पदार्थों को आने देगी जिनकी कोशिका को आवश्यकता है। कोशिका झिल्ली को चयनात्मक, वर्णात्मक, अर्धपारगम्य झिल्ली कहते हैं। चयनात्मक झिल्ली भी इसको कहा जाता है, वर्णात्मक झिल्ली भी कहा जाता है, अर्धपारगम्य झिल्ली भी इसी को कहा जाता है। ये सारे नाम जो है वो प्लाज्मा झिल्ली के हैं, यानी कोशिका झिल्ली के। क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि जो कोशिका झिल्ली जो होती है ये आवश्यक पदार्थों को कोशिका के अंदर आने देती है और अनावश्यक पदार्थों को कोशिका के अंदर नहीं आने देती। ठीक इसी तरह से कोशिका के अंदर जो अनावश्यक पदार्थ होते हैं उन्हें कोशिका से बाहर जाने देती है और जो आवश्यक चीज़ें हैं उन्हें कोशिका से बाहर नहीं जाने देती। कुल मिला के हम कह सकते हैं कि कोशिका झिल्ली जो होती है वो आवश्यक पदार्थों को कोशिका के अंदर आने देती है और अनावश्यक पदार्थों को कोशिका के बाहर जाने देती है। तो ये क्या करती है? सुरक्षा करती है कोशिका की। आप कह सकते हो सुरक्षा का कार्य जो होता है वो कोशिका झिल्ली करती है। इसके अलावा जो कोशिकांग होते हैं, कोशिका द्रव होता है, इन्हें संगठित करके रखती है। तो इस तरह से इसे अर्धपारगम्य झिल्ली कहा जाता है। अर्ध का मतलब आधी और पारगम्य का मतलब होता है गुजरने देना, यानी आधी चीज़ों को इस अपने अंदर से गुजरने देती है। वर्णात्मक का मतलब होता है चुनी हुई, और इसी को चयनात्मक झिल्ली भी कहा जाता है, यानी जो कोशिका झिल्ली है इसके कई नाम हैं, वर्णात्मक झिल्ली, चयनात्मक झिल्ली, अर्धपारगम्य झिल्ली, प्लाज्मा झिल्ली। ये सारे के सारे नाम हैं कोशिका झिल्ली के। और ये सारे नाम किस आधार पे पड़े हैं? जो कोशिका झिल्ली होती है कुछ पदार्थों को कोशिका के अंदर आने देती है और अनावश्यक पदार्थों को कोशिका के अंदर नहीं आने देती। ठीक उसी तरह से कोशिका के अंदर से जो आवश्यक पदार्थ होते हैं उन्हें बाहर नहीं जाने देती और जो अनावश्यक पदार्थ होते हैं उनके लिए ये पारगम्य होती है, यानी उन वो पदार्थ हैं वो कोशिका में से गुजर जाते हैं। तो इस तरह से जो कोशिका झिल्ली है वो कार्य करती है। अब एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ कि जो एक कोशिका जीव एमीबा की हम बात करते हैं तो एमीबा की जो कोशिका होती है वो इस कोशिका झिल्ली के द्वारा होते हुए, यानी इस कोशिका झिल्ली के द्वारा ही इसमें श्वसन की क्रिया होती है। जब कोशिका के अंदर यानी एमीबा के अंदर ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है और बाहर जल में जो ऑक्सीजन की सांद्रता ज़्यादा हो जाती है तो बाहर जल से ऑक्सीजन को एमीबा के शरीर में कोशिका झिल्ली द्वारा जाता है। और जब कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो यह इसी प्लाज्मा झिल्ली के द्वारा जल में बाहर वापस आ जाती है। तो इस तरह से जो प्लाज्मा झिल्ली होती है, जो कोशिका झिल्ली होती है, वो अर्धपारगम्य चयनात्मक या वर्णात्मक झिल्ली कहलाती है। तो आज के लिए जो आपके क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको जो अभी मैंने बताया है, कोशिका झिल्ली की खोज किसने की और कैसे की, तो आपको इसके बारे में बताना है कि किस वैज्ञानिक ने कोशिका झिल्ली की खोज की थी और किस प्रकार की थी। सेकंड क्वेश्चन है, कोशिका को जीवन की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्यों कहते हैं? तो आपको ये दो क्वेश्चन करने हैं। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है उसमें आपको लिखना है कोशिका झिल्ली को और किन किन नामों से जाना जाता है, यानी कोशिका झिल्ली को और किन किन नामों से जाना जाता है, जो कि मैंने आपको बताए हैं अभी, आपको लिखने हैं। अगर इस टॉपिक से रिलेटेड आपको कोई भी परेशानी है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.